दोस्तों आपके साथ बहुत बार ऐसा हुआ होगा कि आप अपनी कोई खोई हुई चीज ढूंड रहे हो और कोई अलगी चीज मिल जाए जिससे आप बहुत टाइम से ढूंड रहे थे बट वो आपको मिलना ही रही थी कभी कभी आकेलोजिस के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है जब वो काफी शियोर होते हैं कि इस जगा पर उन्हें कोई पर्टिकुलर अफशेश ही मिलेगा लेकिन इस दौरान उन्हें कुछ ऐसा मिल जाता है जिससे वो लंबे समय से खोश तो रहे थे लेकिन उन अफशेशों के म ब्रिटिश केनेडियन स्वार्ड जाहिर से बात है किसी आर्केलोजिकल डिस्कवरी के लिए आपका आर्केलोजिस्ट होना तो जरूरी है ये खोज कोई भी कहीं भी नहीं कर सकता ऐसा ही कुछ हुआ कैनेडा के उटावा में बात 2021 की है जब एक घर के मालिक ने अपने घर के रेनोवेशन का काम शुरू किया और उस दुरान उसे जो मिला वो वाकई अनेक्सपेक्टेड था ये एक पुरानी जंग लगी तलवार थी इसके बारे में जानकारी इकठी करने के लिए मिलिटरी आर्केलोजिस्ट को कॉन्टैक्ट किया गया कैनेडियन म्यूजियम के रि 9. वाइकिंग्स इस रिसर्च के अनुसार वाइकिंग्स का डिने सदन यॉरोप में रहने वाले ब्रिटिशर्स और एशियन लोगों के साथ मैच करता है इसका मतलब वाइकिंग्स स्कैंडिनेविया के रहने वाले नहीं थे इस खोज ने इतिहास की पूरी थियरी को ही पलट कर रख दिया ह हमारी ये खोज हाल ही में तो नहीं हुई लेकिन हाल ही में इसकी ओनर्शिप के बारे में एक नई थियरी जरूर दी गई है 1995 में एक वेल प्रिजर्व तलवार खोजी गई ये स्वार्ड 12th सेंचुरी की थी जिस साइबीरिया के ब्रिस्क रीजिन में एक पेड़ के नीचे मिट्टी में दबा हुआ पाया गया था पूरे साइबीरियन प्रांथ में ये अपनी तरह का इकलोता हथियार था लेकिन अब एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये स्वार्ड सार आईवन की थी ये तलवार इसलिए भी खास है क्योंकि इसके ब्लेड्स रशियन नहीं थे बलकि इन्हें जर्मनी में बनाया गया था हलाकि ये तलवार आईवन के समय से भी एक सदी पुरानी थी लेकिन पश्चमी यॉरप के साथ डेवलेप हुए वेपार के रिलेशनजिप की वज़ा से ये तलवार उसे मिली जिसे बाद में उसने आईवन कॉल्सो को उपहर के तौर पर दे दिया माल्टा का ये 2700 साल पुराना मॉन्यूमेंट है और आकेल लोजिस्स को लगता था कि उन्होंने इस गुफा को पूरी तरक हंगाल लिया था और इसलिए 19-वी सदी के बाद यहां एक्सकेवेशन कारिये लगभग बंद हो गया था लेकिन अगस्स 2021 में इस केव के बारे में जो सामने आया वो वाकई चौका देने वाला था असल में यहां पर इस मॉन्यूमेंट को प्रिजर्व करने के लिए एक्सकेवेशन कारे किया जा रहे थे और इसी दोरान पता चला कि पहले हमें जतना लगता था यह केव उससे तीन गुना लंबी है इसके अलावा यह मॉन्यूमेंट एक पुराने फ्रिग्यन टेंपल के उपर बना हुआ है हमारी एक खोजबी माल्ता मॉन्यूमेंट के नीचे छिपे मंदर की खोज जैसी ही है इस साइट के बारे में साइँटिस को पहले से ही पता था लेकिन दो हजार बीस में यहां से एक बेहध नई और अनेकस्पेकट हुज हुई जब आकेलोजिस को यहां से एक स्टैचू मिला साइँटिस का कहना है कि इस स्टैचू 12 सेंचुरी में बनाया गया था और इसे एक हॉस्पिटल के एंट्रेंस पर एक गार्डियन के तौर पर रखा गया था एंकॉन वाट एक कॉंप्लेक्स साइट है और यहां का पहला मंदिर 9 सेंचुरी में बनाया गया था और इसके बाद लगबग अगले 500 सालों तक यहां अलग अलग तरह की बिल्लिंग्स का निर्मान होता रहा हाला कि अब इस स्टैचु के हाथ पै टूट चुके हैं बट सबी हिस्से इसके आसपासी पड़े हुए मिले हैं तो ऐसा हो सकता है कि फ्यूचर में इसे जोड कर किसी म्यूजियम में रख दिया जाए फरवरी 2020 में आकेलोजिस ने एक कांसे का बना ग्रीक वारियर स्टैचु खोश निकाला यह स्टैचु इसराइल के हाइफा बे की तली से मिला है यह आज भी इतनी अच्छी तरह प्रिजर्वड है कि इसकी गोल्ड लीफ पर बनी स्नेक्स और लायन्स की डिजाइन आज भी विजिबल है लेकिन जो बात आकेलोजिस को सबसे ज्यादा है वो है कि यह स्टैचू हाइफा बे में पहुंचा कैसे हिस्टोरियन्स का कहना है कि हेलमेट लगबख 26 साल पुराना है और यह जरूर किसी ग्रीक योद्धा का रहा होगा ऐसा ही एक हेलमेट 1950 में इटली के आईलेंड गिगलियों में भी पाया गया था लेकिन इसराइल में मिले इस हेलमेट की क्वालिटी काफी बहतर थी और आर्केलोजिस्ट के अनुसार इसे कोई आवरेज सोलजर एफॉर्ड ही नहीं कर सकता था यह जरूर किसी रिच मासीनरी का रहा होगा दिसंबर 2020 में आर्केलोजिस्ट ने विगब हॉल्म आर्केलोजिकल साइट पर एक वाइकिंग सिल्वर का एक धेर खोज निकाला रिसर्चर्स को यहां से कॉइन्स, नेकलेस और ब्रेसलेट्स मिले हिस्टोरियन्स का मानना है कि यह जगा वाइकिंग एज में फार्माउज हुआ करती थी यहां से मिले अफशेश इसलिए भी काफी इंपॉर्टन है क्योंकि इस तरह के डिजाइन वाइकिंग रिमेंस में इस से पहले कभी नहीं देखे गए किसी बिल्डिंग से इतना सिल्वर मिलना भी एक अजीब बात है इसके अलावा सबसे ज्यादा हैरानी की बात ये थी कि इस धेर में कई देशों के आर्टिफाक्स थे इस कलेक्शन में अरेबियन कॉइंस, रोमन कॉइंस और इनमें ज्यादा तर आर्टिफाक्स 11 सेंचुरी के थे लेकिन रिसरचर्स का कहना था कि इन आर्टिफाक्स को 10 सेंचुरी में दफनाया गया था और इसके बाद लगबग सौ साल बाद इने निकाल कर फिर से दोबारा नई आर्टिफेक्ट्स के साथ दफन किया गया लेकिन ऐसा किसने और क्यों किया इसके बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं थी दिसमबर 2019 में हुई स्टॉक होम की एक होज आपके भी होश उड़ा देगी यहाँ पर शहर के बीचों बीच एक 500 साल पुराना शिप रेक हो जा गया था हिस्टोरियन्स के माने तो यह सामसन था जो की एक कारगो शिप है जिसे 1598 में हल्स इंगलेंड से लाँच किया गया था यह एक होज भी आकेलोजिस के लिए बिल्कुल अनेक्सपेक्टेट थी इस एरिया में हो रहे कंस्ट्रक्शन वर्क के दौरान इस शिप रेक को खुजा गया लेकिन इस डिसकवरी में सामसन के बारे में सिर्फ आधी मिस्ट्री ही सुल जाई गई है लगभग 30 मीटर लंबा यह शिप 1607 के बाद अचानक गया था और किसी को भी जानकारी नहीं थी कि यह शिप कहा गया जब यह शिप रेक आकेलोजिस को मिला उस समय तक इसमें सारा समान जैसे की कॉइन्स, ग्लासे, सेरमिक्स आधी इसमें सही सलामत थे यानि यह शिप लूट का शिकार तो नहीं हुआ था यह शिप कैसे गायब हुआ यह आज भी एक मिस्ट्री है जो शायद कभी नहीं सुलज़ेगी आपको क्या लगता है इस शिप के गायब होने की वज़ा क्या रही होगी अपना जवाब हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं कैनेडा के वैंकूवर आइलेंड में कॉमिक्स हारबर शोर पर कुछ तो अजीब है समुद्र से उटी हर लहर के पीछे लौटने के बाद यहाँ पर छोटे छोटे स्टेक्स देखे जा सकते हैं यह स्टेक्स यहाँ पर सालों पहले से हैं इन फाक्ट यह स्टेक्स इतने पुराने हैं कि आसपास के एरिया में आपको कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं मिला होगा जिसने इन स्टेक्स को ना देखा हो लेकिन यह स्टेक्स यहाँ कैसे आए इसके बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं थी लेकिन अगस 2021 की एक स्टेडी के बाद जो सामने आया वो आपको भी हैरान कर देगा असल में यह स्टेक्स तेरा सो साल पुराने एक फिश ट्रैप के हिस्से थे आज भी वहाँ पर इस तरह का एक्जाक्ली तेरा हजार छे सो दो स्टेक्स है रिसेर्चर्स के अनुसार इन लोगों ने तीन सो से भी ज्यादा इंडिविजिल फिश ट्रैप्स बनाए थे और इस तरह ये ना सिर्फ अमेरिका बलकि दुनिया के सबसे बड़ा फिश ट्रैप्स सिस्टम रहा होगा 1862 में फिश ट्रैप्स को इलीगल घोशित कर दिया गया इसलिए फिशरीज आफिसर्स ने इसे नश्ट करने के बजाए रेत में ही दबा दिया आइरलेंड का बॉग अपनी प्रिजर्वेटिव प्रॉपटीज के लिए फेमस है अगेस 2021 में ये बात साबित भी हो गई जब यहां से आकेलोजिस को रॉस कॉमन में आइरन एज वुडन आइडल मिला लगभग दो मीटर लंबा ये आइडल और ट्री के तने को कार्व करके बनाया गया था हलाकि इने बनाने का अबजेक्टिव क्या था ये कोई भी नहीं जानता लेकिन इतना जरूर है कि ये आइडल काफी दुरलब हैं और पूरे आइरलेंड में इस तरह के सिर्फ बारा आइड़िफेक्ट्स पाए गए हैं हलाकि उन सबी में ये सबसे लंबा है कुछ लोग इसे रिचुल से जोड़ कर देखते हैं तो कुछ इसे किसी सोलजर का स्टेटस मानते हैं आपको क्या लगता है ये आइडल क्या रिप्रेजेंट करता होगा अपना जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो हमारी ये वीडियो आपको कैसे लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसे ही अन्य रोचक जानकारियों के लिए हमारे चानल को सबस्क्राइब करना ना भूले धन्यवाद